So hello guys and welcome back to our new video. तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं हमारे iPhone XR पे एयर कूलर के साथ BGMI test हमारे नए iOS update पे, जो कि है iOS 16.1 का। और iOS 16.1 को आए हुए हो चुके हैं 1 वीक। तो मेरे को नीचे कमेंट करके जरूर से बताना कि मैं इसका 1 वीक का रिव्यू बनाऊं या फिर ना बनाऊं। और यहाँ पे आप लोग मेरे iPhone XR का iOS version भी देख सकते हो, 16.1 पे मेरा iOS version है और कोई भी अपडेट्स नहीं आ रखे हैं। और तो आज हम करने वाले हैं हमारे iPhone XR पे एयर कूलर के साथ में BGMI test, क्योंकि कई बंदे कमेंट कर रहे थे कि भाई एयर कूलर की टेस्ट लेके आते रहा करो और एयर कूलर के बारे में बताते रहा करो कि कौन सा एयर कूलर बेस्ट रहेगा ये सब। तो आज आपको मैं अपने एयर कूलर के साथ में BGMI test करके दिखाऊंगा हमारे iPhone XR पे, एंड आपको वीडियो के एंड तक बताऊंगा कि कौन सा एयर कूलर बेस्ट रहेगा आपके फोन के लिए। अगर आपके पास एंड्रॉइड है तो भी आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा और अगर आईफोन है तो भी आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा एयर कूलर। तो अभी बिना टाइम वेस्ट किए कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि मैं BGMI test air cooler के साथ में करने कैसे वाला हूँ। तो 1 आवर तक मैं खेलूंगा मेरे iPhone XR पे एयर कूलर को अटैच करके, और आधे आधे घंटे में आप लोग को बैटरी दिखाता रहूंगा और टाइम बताता रहूंगा और बताऊंगा कि लैग हो रहा है या फिर नहीं, या फिर फ्रेम ड्रॉप्स हो रहे हैं या फिर नहीं हो रहे। तो ये सब मैं आपको बताता रहूंगा। छोटी छोटी दिक्कतें भी आएगी अगर तो मैं वो भी बताऊंगा। सो अभी तक आप लोग समझ गए होंगे कि BGMI test करने कैसे वाला हूं मैं एयर कूलर के साथ में। तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बैटरी हो रही है हमारी यहाँ पे 93% और टाइम भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 10:38 हो रहे हैं। तो गाइस अभी वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना एंड बिल्कुल ध्यान से देखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना, नहीं तो आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा कि क्या हो रहा है वीडियो में और आपके लिए कौन सा एयर कूलर बेस्ट रहेगा ये भी आपको ठीक से नहीं पता चलेगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना एंड अभी इंजॉय करो गेम प्ले को।
Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat Been faking me out. Can't make you happier now.
So guys यहाँ तक खेलते खेलते हमको आधा घंटा कंप्लीट हो जाता है, यानी कि 30 मिनट्स कंप्लीट हो जाते हैं। और अभी आप लोग यहाँ पे बैटरी और टाइम देख सकते हो। तो बैटरी हो रही है हमारे यहाँ पे 73% और टाइम भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 11:09 हो रहे हैं, यानी कि हमको खेलते हुए हो चुके हैं 31 मिनट्स। और इतने देर में जो कि बैटरी हमारी ड्रेन हुई है एयर कूलर के साथ में हमारे iPhone XR की, वो है 20%। और देखा जाए तो बिल्कुल सही है, 31 मिनट्स में 20% बैटरी ड्रेन। और अगर मैं एयर कूलर का परफॉर्मेंस बताऊं तो एयर कूलर का परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा अच्छा था, बहुत ही आराम से मैं खेल पा रहा था एयर कूलर के साथ में, और फोन भी बिल्कुल भी हीट नहीं हो रहा था, ना ही मेरा iPhone XR बिल्कुल भी लैग हो रहा था। और बहुत लोग पूछते रहते हैं कि भाई इसको पकड़ के खेलने में थोड़ी दिक्कत तो नहीं आएगी या फिर क्या रहेगा, कवर के साथ हम खेल सकते हैं इसके साथ में या फिर नहीं खेल सकते। तो गाइस मैं उन लोगों को बस यही बोलना चाहता हूँ कि अगर आप थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करोगे, 3-4 दिन तक इसके साथ में खेलोगे तो आपका हाथ बैठ जाएगा, फिर आप आराम से खेल पाओगे, आराम से 20-25 किल मार पाओगे विदाउट लैग। तो बस आपको एयर कूलर के साथ में थोड़ी प्रैक्टिस करनी है एंड उसके बाद आपका हाथ बिल्कुल जम जाएगा और फिर आप आराम से एयर कूलर को लगा के अपने एंड्रॉइड फोन पे या फिर आईफोन पे खेल सकते हो BGMI और आराम से गेम प्ले कर पाओगे, चाहे कॉम्पिटिटिव हो या फिर क्लासिक हो। और गाइस अगर मैं अभी ओवरऑल परफॉर्मेंस बताऊं पहले आधे घंटे की हमारे iPhone XR की एयर कूलर के साथ में, तो बहुत ही ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस थी और बिल्कुल भी लैग मेरे को देखने नहीं मिला, ना ही मेरे को बैटरी ड्रेन कुछ ज्यादा देखने मिल रही है। पहले आधे घंटे में 20% बैटरी ड्रेन काफी सही है। तो अभी आगे गेम प्ले करते हैं एंड देखते हैं कि आगे हमारी बैटरी कैसे ड्रेन होती है और लैग होता है या फिर नहीं। तो आगे एंजॉय करो गेम प्ले को।
You can't fight it, you can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off in someone new. I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you.
Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is
so guys यहाँ तक खेलते खेलते हमको 1 आवर पूरा कंप्लीट हो जाता है। और अभी आप लोग यहाँ पे बैटरी देख सकते हो 51% हमारी बैटरी हो चुकी है। और टाइम भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 11:37 हो रहे हैं, यानी कि हमको खेलते हुए एग्जैक्ट 1 our complete हो चुका है। और इतने देर में जो कि हमारी बैटरी ड्रेन हुई है, ड्रॉप हुई है, वो है 42%, जो कि देखा जाए नॉर्मल से कंपेयर करके तो इतनी ही बैटरी ड्रेन होती है हमारी एयर कूलर के साथ में। और मेरे iPhone XR की Battery health है 83%, तो उसके अकॉर्डिंग भी बिल्कुल सही बैटरी ड्रेन हो रही है हमारी एयर कूलर के साथ में। और अगर मैं यहाँ पे लैग की बात करूँ तो यहाँ पे लैग वगैरह कुछ भी देखने नहीं मिल रहा मेरे को, बहुत ही आराम से मैं गेम प्ले कर पा रहा था और बहुत ही स्मूथली बंदों को मार पा रहा था। तो लैग तो मेरे को बिल्कुल भी नहीं देखने मिला, ना ही मेरे को थोड़े से भी फ्रेम ड्रॉप्स देखने मिले, बहुत ही स्मूथ गेम प्ले कर पा रहा था मैं। एंड अभी बात कर लेते हैं कि आपको कौन सा एयर कूलर लेना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग कमेंट करके पूछते हैं कि भाई हमारा बजट है 1500 रुपए, कुछ बोलते हैं कि 1000 रुपए है, कुछ बोलते हैं कि 2000 रुपए है। तो उस हिसाब से मैंने आप लोग के लिए बेस्ट बेस्ट मोबाइल एयर कूलर्स निकाल लिए हैं और सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप उनमें से कोई सा भी परचेस कर सकते हो उस लिंक से। और वो सभी एयर कूलर बेस्ट है, बिल्कुल बेस्ट बेस्ट मैंने निकाले हैं आप लोगों के लिए, तो आप उनमें से कोई सा भी परचेस कर सकते हो और आपको मैं गारंटी देता हूं कि आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और आप उन सबके रिव्यूज भी पहले देख लेना, तब आप परचेस करना। अगर आपको ज्यादा कुछ दिक्कत आए पहले लेने में तो पहले आप उनके रिव्यूज भी देख सकते हो और उसके बाद फिर आप उसको परचेस कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगे तो। वरना मैं तो अपने वाला ही रिकमेंड करूंगा, मेरे पास जो कि है Spinbot ice dot mobile air cooler wired वाला। सो ये वाला एयर कूलर मेरे पास है एंड मेरे को बहुत ही बेस्ट लगता है ये वाला एयर कूलर, क्योंकि 5 मिनट में फोन को बिल्कुल ठंडा कर देता है। और अगर हम फोन पे कुछ भी ना करें और 15 मिनट के लिए इस एयर कूलर को लगा के रख दे तो पीछे से फोन पानी पानी हो जाता है बिल्कुल। और ये गेमिंग में भी बहुत ज्यादा हेल्प करता है। मैं इस पे 6 महीने से खेल रहा हूँ, यानी कि 6 महीने से एयर कूलर को लगा के खेल रहा हूँ अपने iPhone XR पे, और मेरे को आज तक कोई भी इश्यूज नहीं आए हैं इस एयर कूलर के साथ में। ना ही ये एयर कूलर खराब हुआ, कई बार मेरे से एयर कूलर गिरा भी लेकिन एक बार भी ये टूटा नहीं, ना ही बिल्कुल इस पे स्क्रैच आया। एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के टॉप पे मिल जाएगा, वहां से आप कोई सा भी परचेज कर सकते हो अपने बजट के हिसाब से। तो यही था आज की हमारी इस वाली वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जोर से कर देना, और अगर वीडियो अच्छी ना लगी हो तो आप वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो। वैसे डिसलाइक किसी को दिखता नहीं है तो करने का भी कोई फायदा नहीं है। और गाइस चैनल पे नए हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को, क्योंकि कोई भी सब्सक्राइब नहीं करता है यार, तो कम से कम आप तो सब्सक्राइब करने वाले बनो। और मैं मिलूंगा आपको ऐसी ही एक और मजेदार वीडियो में। नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखनी है, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बना दूंगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड तब तक के लिए बाय बाय।
Make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.